जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय श्री गौरी शंकर जी भगवान की, जय सदगुरुदेव श्री बंसी वाले महाराज की, जय कार्तिक मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से आज हम आपको कार्तिक मास महात्म्य के ग्यारहवें अध्याय की परम सुंदर कथा को सुनाने जा रहे हैं। पिछले अध्याय की कथा में आपने सुना था कि जलंधर दैत्य के भय से सभी देवता सुमेरु पर्वत की कंदराओं में जाकर छिप जाते हैं, भगवान से प्रार्थना करने लगते हैं। उससे आगे की कथा ग्यारहवां अध्याय इस प्रकार है। देवऋषि नारद जी राजा पृथु से कहने लगे हैं कि हे राजन, सुमेरु पर्वत में सब देवता जाकर छिप गए हैं और उधर जलंधर दैत्य को ये मालूम हुआ तो वो भी सुमेरु पर्वत की ओर अपनी सेना लेकर चल पड़ा है। मन में एक ही बात है कि अब युद्ध करना है। हे राजन, इंद्र आदि सभी देवता दैत्यों को फिर आता देख भयभीत हो श्री विष्णु भगवान जी की स्तुति करने लगे हैं। आज सबके मन में एक ही भाव है कि किसी भी तरह से भगवान को प्रसन्न करना है और इस मुसीबत से छुटकारा पाना है। आज सब देवता भगवान जी से प्रार्थना करने लगे हैं कि हे ऋषिकेश, हे महाभाव, हे भगवान, हे मधुसूदन, हे देव देवेश, हे सर्वदैत्य विनाशक, आपको नमस्कार है। मत्स्य रूप धारण कर सत्यव्रत राजा के साथ प्रलयाब्धि में विहार करने वाले तथा वेदों को लाने वाले मत्स्य रूप हे विष्णु, आपको नमस्कार है। विप्र रूप से दैत्येंद्र बलि को छलने वाले उपेंद्र नामक वामनधारी हे श्री हरि विष्णु जी, हे प्रभु, आपको नमस्कार है। क्षत्रियों के शत्रु का अंत करने वाले, माता का हित करने वाले, कुपित होने वाले तथा दुष्ट जनों का विनाश करने वाले और परशुराम के रूप में अवतार धारण करने वाले आपको नमस्कार है। लोक को प्रसन्न करने वाले मर्यादा पुरुष तथा शीघ्र रावण का वध करने वाले और सीतापति राम के रूप में अवतार ग्रहण करने वाले आपको नमस्कार है। आज सब देवता बड़े भाव से प्रार्थना कर रहे हैं। आगे कहने लगे हैं कि अपने दासों के दुखों को दूर करने वाले सुखद शुभ स्वरूप गरुड़ पर सवारी करने वाले पीताम्बरधारी आप विष्णु को नमस्कार है। सभी क्रियाओं के एकमात्र कर्ता तथा शरणागत वत्सल शरणागत रक्षक आपको बारंबार नमस्कार है। हे कृपा के सागर, हे रमानाथ, हम शरणागतों की रक्षा कीजिए। जलंधर ने सभी देवताओं को स्वर्ग से निकाल दिया है। उसने सूर्य, चंद्रमा तथा अग्नि को उनके स्थान से हटा दिया है तथा पाताल से नागराज को और धर्मराज को भी निकाल दिया है। वे देवता मनुष्यों के समान भटक रहे हैं, इससे वे शोभित नहीं हो रहे हैं, इसलिए हम आपकी शरण में आए हुए हैं। आप जलंधर दैत्य का वध का उपाय सोचिए। इतनी कथा सुनाकर देवऋषि नारद राजा पृथु से कहने लगे हैं कि भगवान आज सब देवताओं की प्रार्थना से संतुष्ट हुए हैं, सुंदर स्तुति से संतुष्ट हुए हैं। इसके पश्चात श्री हरि विष्णु भगवान जी सब देवताओं से कहने लगे हैं कि हे देवताओं, आप लोग भय का त्याग कीजिए, मैं स्वयं युद्ध में आऊंगा और दैत्य जलंधर से युद्ध करूंगा। इस प्रकार कहकर भक्त वत्सल श्री हरि विष्णु भगवान जी अब जलंधर दैत्य से युद्ध करने के लिए चल पड़े हैं और उधर लक्ष्मी माँ भगवान जी से कहने लगी हैं कि हे नाथ, यदि मैं आपकी प्रिया और सदा आपकी भक्त हूँ तो हे कृपानाथ, आप मेरे भाई जलंधर का वध युद्ध में कैसे कर सकते हैं। लक्ष्मी जी के इन वचनों को सुनकर श्री हरि विष्णु भगवान जी कहने लगे हैं कि मैं उस जलंधर के साथ अपना पराक्रम करूंगा। देवताओं ने मेरी स्तुति की है, अतः मैं शीघ्र ही युद्ध के लिए जाऊंगा। किंतु रुद्र के अंश से उसके उत्पन्न होने, ब्रह्मा को वचन देने तथा तुम्हारी प्रीति के कारण इस जलंधर दैत्य का वध मैं नहीं करूंगा। आज श्री हरि विष्णु भगवान जी महालक्ष्मी माँ से ऐसा कहकर शंख, चक्र, गदा तथा तलवार धारण करके गरुड़ पर आरूढ़ हुए हैं और इंद्र आदि देवताओं को साथ लेकर युद्ध करने के लिए वेग पूर्वक चल पड़े हैं। श्री विष्णु भगवान जी के तेज से प्रकाशित होते देवताओं के साथ सिंहनाद करते हुए वे भगवान शीघ्र वहां पहुंचे जहां पर जलंधर दैत्य था। उस समय अरुण के लघु भ्राता गरुड़ के पंखों के वायु वेग से पीड़ित हुए दैत्य इस प्रकार चक्कर काटने लगे जैसे वायु के द्वारा उड़ाए हुए बादल आकाश मंडल में घूमते हैं। श्री हरि विष्णु भगवान जी की शक्ति से सब देवता दैत्यों से युद्ध करने लगे हैं। सब और हाहाकार मचा हुआ है। इसके पश्चात श्री हरि विष्णु भगवान जी आज जलंधर दैत्य के सामने आए हैं। परस्पर युद्ध होने लगा है। बाणों से आकाश को पूर्ण करते हुए भगवान विष्णु तथा उस जलंधर में घमासान युद्ध होने लगा। परस्पर उन दोनों के उस भयंकर युद्ध से देवों, असुरों, ऋषियों तथा सिद्धों को बड़ा आश्चर्य हुआ है। श्री हरि विष्णु भगवान जी ने जलंधर दैत्य की छाती में एक बाण से प्रहार करते हुए बाण समूहों से उसके ध्वज, छत्र, धनुष तथा बाणों को काट दिया है। इसी बीच उस दैत्य ने भी बड़ी शीघ्रता से हाथ में गदा लेकर उछलकर उस गदा से गरुड़ के सिर पर प्रहार करके उससे पृथ्वी पर गिरा दिया है। फड़कते हुए होठों वाले उस दैत्य ने कुपित होकर अपने चमचमाते हुए तीक्ष्ण शूल से भगवान विष्णु की छाती पर प्रहार किया है। इसके पश्चात दैत्यनाशक श्री हरि विष्णु भगवान जी ने मुस्कुराते हुए अपने खड़ग से उसकी गदा काट दी और शारंग धनुष की प्रत्यंचा चढ़ाकर तीक्ष्ण बाणों से उसे बेध दिया है। इस प्रकार देवताओं के शत्रुओं का वध करने वाले श्री हरि विष्णु भगवान जी क्रोध में भरकर अत्यंत तीक्ष्ण और भयदायक बाण से जलंधर दैत्य पर शीघ्रता से प्रहार करने लगे हैं। तब महाबली दैत्य ने उनके बाण को आया देखकर अपने बाण से उसे काटकर बड़ी शीघ्रता से विष्णु भगवान जी की छाती पर प्रहार किया है। महाभाऊ भगवान विष्णु भी असुर के छोड़े गए उस बाण को तिल के समान काटकर गर्जन करने लगे हैं। इसके पश्चात फिर क्रोध से कांपते हुए श्री हरि विष्णु भगवान जी ने जब दूसरा बाण धनुष पर रखा, तभी महाबली उस दैत्य ने अपने बाण से उस बाण को काट डाला है। तब वासुदेव विष्णु भगवान जी ने क्रोध पूर्वक उस राक्षस के विनाश के लिए पुनः धनुष पर बाण चढ़ाया और सिंह की भांति गर्जना की है। लेकिन महाबलशाली जलंधर दैत्य ने भी क्रोध से अपने होठों को काटते हुए अपने बाण से श्री विष्णु भगवान जी के उस शारंग नामक धनुष को काट डाला है। इसके पश्चात देवताओं को भय देने वाला, उग्र पराक्रम वाला तथा महावीर वह दैत्य तीक्ष्ण बाणों से भगवान मधुसूदन पर प्रहार करने लगा है। तब कटे हुए धनुष वाले लोक रक्षक विष्णु भगवान जी ने जलंधर के विनाश के लिए अपनी विशाल गदा चलाई है। जलती हुई अग्नि के समान विष्णु भगवान जी के द्वारा चलाई गई वह अमोघ गदा बड़ी शीघ्रता से उस राक्षस के शरीर में लगी है, लेकिन महादैत्य जलंधर विचलित नहीं हुआ है। इतनी कथा सुनाकर देवऋषि नारद जी राजा पृथु से कहने लगे हैं कि हे राजन, श्री हरि विष्णु भगवान जी अगर चाहते तो जलंधर दैत्य का एक क्षण में वध कर सकते थे, लेकिन जलंधर दैत्य भगवान शिव के अंश से उत्पन्न हुआ है और महालक्ष्मी माँ को भगवान विष्णु ने ये वचन दिया है कि जलंधर दैत्य का वध मैं नहीं करूंगा, इसीलिए प्रभु तो लीला मात्र कर रहे हैं, अन्यथा त्रिलोकी भर में इतनी सामर्थ्य किसी में नहीं है कि वो भगवान विष्णु का सामना कर सके। आज भगवान विष्णु जलंधर दैत्य के पराक्रम से बड़े प्रसन्न हुए हैं और जलंधर दैत्य से कहने लगे हैं कि हे महादैत्य, मैं तुम्हारे युद्ध से प्रसन्न हो गया हूँ। तुम महान हो, तुम्हारे समान वीर चराचर सहित त्रिलोकी में आज तक दिखाई नहीं पड़ा है। हे दैत्यराज, तुम्हारे पराक्रम से मैं प्रसन्न हूँ। तुम जो भी वर मांगना चाहते हो वर मांग लो, मैं तुम्हें वो वर अवश्य दूंगा। जलंधर दैत्य भगवान जी के इन वचनों को सुनकर कहने लगा है कि हे प्रभु, हे भावुक, यदि आप प्रसन्न हैं तो मुझे ये वरदान दीजिए कि आप मेरी बहन महालक्ष्मी तथा अपने गणों के साथ मेरे घर में निवास करेंगे। आज जलंधर दैत्य ने ऐसा परम सुंदर वरदान मांग लिया है। भगवान को अपने पास रहने के लिए प्रभु से यही वरदान मांगा है।
इतनी कथा सुनाकर देवऋषि नारद जी राजा पृथु से कहने लगे हैं कि जलंधर दैत्य के इन वचनों को सुनकर श्री हरि विष्णु भगवान जी प्रसन्न हुए हैं और उसे बहुत अच्छा कहकर भगवान ने उसे ये वरदान दिया है। और श्री हरि विष्णु भगवान जी देवगणों और लक्ष्मी सहित जलंधर के पुर में पधार गए हैं। इसके पश्चात श्री हरि विष्णु भगवान जी सभी देवताओं और महालक्ष्मी के साथ जलंधर के नगर में आकर निवास करने लगे हैं। उस समय जलंधर देवताओं के अधिकार पर दानवों को नियुक्त करके हर्षित होकर पुनः पृथ्वी पर लौट आया है। हे राजन, वह सागर पुत्र जलंधर देवताओं, गंधर्वों और सिद्धों के पास जो रत्न संचित था उसे अपने अधीन करके रहने लगा। वह महाबली पाताल लोक में महाबलवान निशुंभ नामक दैत्य को स्थापित कर शेष आदि को पृथ्वी पर ले आया और देव, गंधर्व, सिद्ध, सर्प, राक्षस तथा मनुष्यों को अपने पुर में नागरिक बनाकर तीनों लोकों पर शासन करने लगा है। इस प्रकार देवगणों को अपने वश में करके जलंधर धर्मपूर्वक प्रजाओं का वैसे ही पालन करने लगा जैसे पिता अपने औरस पुत्रों का पालन करता है। उसके धर्मपूर्वक राज्य का शासन करते रहने पर कोई भी रोगी, दुखी, दुर्बल और दीन दिखाई नहीं देता था। मैं एक समय उसके राजा का वैभव सुनकर उसे देखने तथा वहां रह रहे श्री हरि विष्णु भगवान जी के दर्शन के हेतु उसकी राजधानी में जा पहुंचा। तो यहीं पर कार्तिक मास महात्म्य के 11वें अध्याय की परम सुंदर कथा का विश्राम होता है। श्रद्धा भावना से इन कथाओं को अगर सुना जाए और पूरी कथा को सुना जाए तो भगवान की अत्यंत कृपा मिलती है, भगवान की प्रसन्नता मिलती है। और जिस भक्त पर भगवान प्रसन्न हो जाते हैं उससे तो भगवान सब कुछ दे देते हैं, उसकी भगवान सदा रक्षा करते हैं। अगर श्रद्धा भावना से कथा सुनी होगी तो अवश्य ही भगवान की कृपा मिलेगी, मन को शांति मिलेगी और काम भी अवश्य बनेंगे, क्योंकि भगवान जिस पर कृपा करते हैं उसके संसारिक काम भी अपने आप सिद्ध होने लगते हैं, उसकी चिंताओं को भगवान दूर कर देते हैं। इसीलिए कहा गया है कि कार्तिक मास के इस परम पवित्र समय को व्यर्थ नहीं गंवाना चाहिए। भगवान जी की भक्ति अधिक से अधिक कीजिए। जो नाम भी आपको प्यारा लगता हो, भगवान का जो नाम आपको प्यारा लगता हो, जिस नाम के ऊपर आपकी श्रद्धा हो, भगवान के उस नाम का आप हर पल जाप करते रहिए। भगवान की कथाओं को सुनिए, मंदिर में जाकर प्रभु के दर्शन कीजिए, घर में भगवान जी की पूजा आराधना कीजिए, तुलसी माता की पूजा आराधना कीजिए। ये समय हाथ से निकलने नहीं देना चाहिए। भगवान की प्रसन्नता के लिए सब धर्म कार्य करने चाहिए। जीवन सफल हो जाएगा, भव सागर से पार आप हो जाएंगे। क्योंकि कार्तिक मास भगवान ने इसलिए तो बनाया है कि भगवान की भक्ति करके संसारिक मनोकामनाओं को प्राप्त करके जीवन के अंत समय में मनुष्य मोक्ष को प्राप्त कर सके। तो आज की इस परम सुंदर कथा को आपने सुना, आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की जय, श्री कृष्ण भगवान की जय, श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की जय, श्री गौरी शंकर जी भगवान की जय, तुलसी माता की जय, सदगुरुदेव श्री बंसी वाले महाराज की जय, कार्तिक मास महात्म्य की जय। जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।